Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 12.3 से क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे। What should be the value of a, a की क्या वैल्यू होगी? तो क्वेश्चन में आपको ए की वैल्यू निकालनी है। If the value of two x square plus x minus a equals to five, अगर ये एक्सप्रेशन 5 के बराबर है when x is equal to zero, और यहाँ x दे रखा है आपको कि x जो है वो 0 के बराबर है, तो एक एक्सप्रेशन दे रखी है, उस एक्सप्रेशन के अंदर x की वैल्यू 0 दे रखी है और सारी एक्सप्रेशन 5 के बराबर है, वहां से a की वैल्यू आपको निकालनी है। चलिए शुरू करते हैं इसको। तो ये है expression two x square plus x minus a, ये सब कुछ बराबर यहां दिया है इक्वल्स टू 5। अब यहां दे रखा है कि x की जगह 0 भी है, तो नेक्स्ट स्टेप में हम x वेरिएबल की जगह पे 0 पुट कर लेंगे। तो ये 2 का 2 हो गया, ये मैंने x की जगह बनाई, यहाँ 0 भर लिया और ये इसका स्क्वायर प्लस ये x की प्लेस बनाई, यहाँ 0 भर लिया, आगे माइनस का माइनस और a का a एज इट इज, और ये सारा बराबर है 5 के। अब ये इक्वेशन तो बनी रही है, बस इसमें आपको इस a की वैल्यू निकालनी है सॉल्व करके। तो 2 को मल्टीप्लाई करना है 0 के स्क्वायर से, तो 0 का स्क्वायर तो 0 ही होगा, और 0 को हम किसी से भी मल्टीप्लाई कर लें वो सब कुछ 0 ही हो जाता है। तो इतने का आंसर हो गया है 0। आगे प्लस लिखा हुआ है, यहाँ 0 लिखा हुआ है तो इसको भी लिख लेते हैं 0, आगे माइनस लिखा हुआ है और ये a लिखा हुआ है और ये इज इक्वल टू 5 लिखा हुआ है। अब 0 प्लस 0 तो कुछ होता ही नहीं है, 0 ही होता है। तो यहाँ ये माइनस ए बराबर 5 हो गया है, बस इतना। अब हमें वैल्यू निकालनी है ए की, ये तो माइनस ए है ना, हमें ए की वैल्यू निकालनी है। तो ए के पास ये जो माइनस है ये दूसरी तरफ चला जाएगा, तो ये माइनस फाइव बन जाएगा। जब ऐसे वेरिएबल में माइनस हो और हमको वो हटाना हो तो वो दूसरी तरफ जाके लग जाता है। तो ए की वैल्यू आ गई है यहाँ पे माइनस फाइव, यही आपका आंसर है। तो क्वेश्चन खत्म, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।